Hi friends, AJ Classes में आपका स्वागत है। इससे पहले वाली वीडियो में हमने फॉन्ट फेस टैग के बारे में और फॉन्ट साइज टैग के बारे में सीखा था। आज हम सीखेंगे बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन किस प्रकार करेंगे फॉन्ट्स को। इससे पहले मैं इसको रिमूव कर देता हूँ टेक्स्ट को, पुराने वाले टेक्स्ट को रिमूव करने के बाद पहला टैग लगाएंगे हम bold tag. किसका? bold tag के, bold tag के लिए बी टैग, इसके लिए हम बी टाइप करेंगे इस प्रकार से। और सेम अपनी क्लासेस का नाम लिखता हूँ मैं, क्लासेस का नाम लिखने Aj Classes, और यहाँ पर सेव कर देंगे। और चलेंगे हम ब्राउज़र पर। ब्राउज़र पर जैसे ही रिफ़्रेश किया तो देखिए Aj Classes के आ गया, बोल्ड में आ चुका है। देखिए Aj Classes किसमें लिखा हुआ है, बोल्ड में लिखा हुआ है। इसी प्रकार से नेक्स्ट टैग का हम यूज करेंगे इटैलिक के लिए आई टैग का। इससे पहले मैं लाइन को ब्रेक कर देता हूँ जिससे आपको अलग-अलग वर्ड समझ में आए। लाइन को ब्रेक करने के लिए हम टैग का यूज करेंगे बी आर टैग का। और नेक्स्ट, नेक्स्ट के लिए इटैलिक के लिए हम आई टैग का यूज करेंगे। आई टैग का सेम Aj Classes नाम लिख देता हूँ मैं और सेव। सेव करने के बाद फिर से ब्राउज़र पर चलेंगे और ब्राउज़र पर जैसे ही रिफ़्रेश करूँगा तो तीसरा वर्ड मेरा देखो Aj Classes जो सेकंड वर्ड है हमारा वो क्या है, इटैलिक में। किस में लिखा आ रहा है, इटैलिक में लिखा आ रहा है। थर्ड इसी प्रकार से हम सेम बी आर टैग को यहाँ पर कॉपी कर लूँगा लाइन को ब्रेक करने के लिए फिर से मैं। और थर्ड टैग का हम यूज करेंगे यहाँ पर अंडरलाइन। अंडरलाइन के लिए हम टैग का यूज करेंगे you tag का। किसका, you tag का यूज का। और सेम अपनी क्लासेस का नाम लिख लेता हूँ मैं, Ajay Classes, Aj Classes लिखना है, इसको सेव करेंगे। सेव करने के बाद में फिर से ब्राउज़र पर चलेंगे और देखेंगे कि मैंने you tag का जिसी प्रकार यूज किया, जो भी वर्ड मैंने you tag के अंदर लिखा वो किस में हो गया है, मेरा अंडरलाइन में हो चुका है, उसके नीचे अंडरलाइन आ चुकी है। तो आई होप डियर फ्रेंड्स मेरी इस वीडियो में आपको डीपली समझ में आया होगा कि bold tag का यूज़ किस प्रकार से करना है, इटैलिक टैग का यूज़ किस प्रकार से करना है और अंडर अंडरलाइन टैग का यूज़ किस प्रकार से करना है। Thank you so much dear friend.